नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, अभी एक ब्रेकिंग न्यूज आई है रेन इंडस्ट्रीज़ पे लास्ट थर्सडे को, तो आज मैं उस पर कुछ अपडेट देने वाला हूं। आज मैं आपको अपडेट देने वाला हूं कि कौन कौन से म्यूचुअल फंड इसे बाई कर रही है, RUSAL ban के बारे में, बॉन्ड प्राइस के बारे में, क्यू थ्री का रिजल्ट क्या हुआ, GPC या CPC का प्राइस ट्रेंड क्या है और जो विजाग का प्लांट है उसका अपडेट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अभी जो लेटेस्ट न्यूज आया है उससे रिलेटेड कि क्या यूएसए रसल के ऊपर फिर से बैन लगाएगी। तो जैसे कि मैं आपको पहले बता दूं कि जो यूनाइटेड कंपनी रसल है वो वर्ल्ड की second largest aluminium producer company है और यूएसए ने उसे 2018 में बैन लगाया था और बाद में उसने बैन हटाया था जब रसल ने अपने कंपनी शेयर होल्डिंग को रिस्ट्रक्चर किया। 17 दिसंबर को यानी लास्ट थर्सडे को यूरोप में एक न्यूज आया कि यूरोपियन यूनियन ने रसल के खिलाफ एक रिपोर्ट यूएसए को दिया था। तो अब अटकल लगाई जा रही है कि अमेरिका फिर से रसल पे बैन लगा सकती है। फिर रसल पे बैन लगा भी सकती है, नहीं भी लगा सकती है। अब ये डिपेंड करता है कि यूएसए का जो न्यू गवर्नमेंट आती है वो क्या इस पर कॉल लेती है। तो अब देखते हैं कि कितना मैटर करता है रेन इंडस्ट्रीज पे। तो रेन का जो रसिया प्लांट है सीटीपी का, उसका जो टोटल रेवेन्यू है उसका फोर परसेंट आता था रसल से, क्योंकि रसल इसका एक मेजर क्लाइंट है। अब अगर रसल पे बैन होता है तो इसका मतलब है कि रेन इंडस्ट्रीज को इतना क्वांटिटी किसी और क्लाइंट को सेल करना पड़ेगा। रेन इंडस्ट्रीज के एमडी जगन ने 2018 में ये सफाई दी थी कि हमारा टोटल रेवेन्यू में रसल का हिस्सा केवल चार परसेंट है। अगर कोई बैन लगता है तो रसल पे हमारी कंपनी का बहुत ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा, हम लोग वो क्वांटिटी कहीं और दूसरे क्लाइंट को आराम से बेच सकते हैं। तो अगर देखा जाए तो इसका जो एक्चुअल इम्पैक्ट जो पड़ेगा रसल पे बैन लगाने से, उससे ज़्यादा उसका नेगेटिव सेंटीमेंट से प्रॉब्लम होगा। अब देखते हैं कि इसका share price पे क्या इम्पैक्ट आया इस न्यूज़ के आने के बाद। तो जैसे 17 दिसंबर को इवनिंग में इसका न्यूज़ आया तो 18 को रेन इंडस्ट्रीज़ के शेयर में हैवी सेलिंग आया। जैसा कि आप ग्राफ में देख सकते हैं कि इस पर एक हैवी सेलिंग आया और इसका जो अपना सपोर्ट लेवल था वन थर्टी रुपीज़ का, वन थर्टी वन रुपीज़ का सपोर्ट लेवल था, उसको ब्रेक करते हुए वन ट्वेंटी सिक्स के लेवल पे आ गया। और जबकि आप अगर देखें तो इलेक्ट्रोड कंपनी है जो कि दूसरी इलेक्ट्रोड कंपनी है उसके प्राइस बढ़ रहे थे, लेकिन ये न्यूज़ के कारण इसका इस पर एक हैवी सेलिंग आया।
और हो सकता है कि जो निगेटिव सेंटीमेंट है इसके कारण इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है वन ट्वेंटी रुपीज़ का, ये भी ब्रेक हो सकता है। अब चलिए इसका देखते हैं कि इसका बॉन्ड प्राइस क्या है। तो इसका बॉन्ड प्राइस इंक्रीज क्यों हो रहा है, ये क्या इंडिकेट करता है। तो अगर आप यहाँ देखिए ग्राफ, तो इसका जो बॉन्ड प्राइस है वो इंक्रीज हो रहा है। और पिछले अगर दो साल में अगर देखें तो bond price first time hundred two dollar को क्रॉस किया है। तो ये जो बॉन्ड प्राइस प्राइस है, ये जो रेन इंडस्ट्रीज़ का अपना बॉन्ड है, रेन कार्बन बॉन्ड, तो ये इंडिकेट करता है कि जो हमारे फॉरेन बैंक्स है या फॉरेन प्लेयर हैं वो इसके बारे में क्या सोचते हैं। तो जब इसका बॉन्ड प्राइस इंक्रीज हो रहा है, जबकि अगर सेवनटीन एटीन को जो न्यूज़ आई है उसके बाद में इसमें कुछ खास ट्रेड नहीं हुआ है, मतलब कि अभी इतना पैनिक की बात नहीं है। तो फिर भी इसका प्राइस क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि ये जो एल्युमिनियम का भी जो प्रोस्पेक्ट है, जो अगले साल इसका जो प्रोस्पेक्ट है 2021 में CPC, CTP और एल्युमिनियम का प्रोस्पेक्ट को देखते हुए इसका जो बॉन्ड प्राइस है वो अभी भी ऊपर जा रहा है। जो अभी जो करंट क्वार्टर है अक्टूबर से दिसंबर, वो एक्चुअली कार्बन के लिए और केमिकल प्रोडक्ट के लिए लीन पीरियड होता है, क्योंकि इस समय जनरली जो कंपनी होती है वो एनुअल मेंटेनेंस के कारण थोड़ा सा लो प्रोडक्शन माना जाता है। तो इस वजह से इस क्वार्टर में कुछ खास रिजल्ट उतना अच्छा नहीं होगा, लेकिन इसका जो सीमेंट डिवीज़न है वो इस क्वार्टर में भी एक अच्छा रिजल्ट दे सकती है। लेकिन इसका जो अभी H H R C R plant है उससे अभी कुछ रेवेन्यू एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। अभी जो रॉ मटेरियल है GPC, इसका प्राइस अभी राइज हो रहा है, अभी इंक्रीज हो रहा है, तो हो सकता है इसके कारण जो इसका मार्जिन है वो क्यू फोर क्वार्टर में CPC का जो मार्जिन है वो थोड़ा सा इस पर कम आएगा, और जो CTP का जो मार्जिन है वो इस क्वार्टर से थोड़ा इम्प्रूव होगा। इसका जो H H R C R plant है वो अभी थोड़ा डिले हो रहा है, और हो सकता है कि जो इसका रेवेन्यू हो वो जनवरी से जो मार्च क्वार्टर होगा वहाँ से शायद कुछ कंट्रीब्यूशन मिल सकता है वहाँ से। विजाग प्लांट को भी अभी स्टार्ट होने में अभी काफ़ी देर लग रहा है। अब देखते हैं कि इसका मेजर हर्डल क्या है। जैसा कि हम पिछले वीडियो में भी आपको बता चुके हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने वो GPC के इंपोर्ट करने पे बैन लगा था कि आप unlimited number of GPC import नहीं कर सकते, उन्होंने कुछ लिमिट किया था। उसके कारण इसका जो रेन का कोटा है, इंपोर्ट कोटा है, वो एवरी ईयर डिक्रीज हो रहा था। और जो विजाग प्लांट के लिए इसका अभी तक कोटा ऐसे मिला नहीं है, तो इस कारण से भी इसका जो प्राइस है लास्ट टू इयर्स में अब देखिए तो सबसे कम आ गया, हंड्रेड से नीचे था। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि EPCA को एक गाइडलाइन सबमिट करना है कैल्साना कंपनियों के बारे में कि वो जो FGD सिस्टम लगाएंगे उनका कोटा कितना होना चाहिए, तो उनको पंद्रह मार्च तक सबमिट करना था, लेकिन उन्होंने अभी तक सबमिट नहीं किया है। और अभी तक जब तक इस पे सुप्रीम कोर्ट फिर से क्वेश्चन नहीं पूछती है तब तक कुछ बोल नहीं सकते। और कंपनी है जो कि कोर्ट को और जो वेरियस डिपार्टमेंट है उनको कन्विंस करने की कोशिश कर रही है कि इनका जो प्लांट है वो लेस पॉल्यूटिंग है, इसलिए उन्हें ज़्यादा इंपोर्ट करना का अलाउ होना चाहिए। लेकिन अभी तक इसमें कोई सक्सेस मिला नहीं है और इनका जो ह्यूज कैपिटल है लगभग हंड्रेड हंड्रेड ट्वेंटी मिलियन डॉलर का, वो अभी भी ऐसे ही फंसा हुआ है। अभी जो गवर्नमेंट का फोकस है एंटी चाइना पॉलिसी पे, तो हो सकता है कि उसके कारण हमें कुछ बेनिफिट दिखे और वहाँ से जो रॉ मटेरियल है उसे इंपोर्ट करने का थोड़ा और भी बेनिफिट मिल सकता है। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, H H C R plant बहुत ही डिले हो रहा है और मैनेजमेंट अभी तक कोई क्लियर इन्फॉर्मेशन नहीं दे पा रही है कि कब से वहाँ से रेवेन्यू स्टार्ट होने लगेगा। अब डिपेंड करता है कि अब जो सुप्रीम कोर्ट ने जो GPC पे जो बैन लगाया था, एक कोटा डिफाइन किया था, अगर उसे रेन को अगर ज़्यादा अलाउ करती है, सफिशिएंट GPC इंपोर्ट करने के अलाउ करती है, तो फिर ये स्टॉक है जो कि फिर वापस अपने प्राइस पे आ जाएगा और फिर वहाँ से फिर गिरने के कोई चांस नहीं है। तो अब हमें आगे क्या देखना है, तो जैसा कि सीमेंट कंपनी है उसने अभी भी बहुत ही सॉलिड मार्जिन दे रही है और CPC या CTPG का मार्जिन जो है वो Q1 जो क्वार्टर से आएगा वहाँ से थोड़ा अच्छा इम्प्रूवमेंट होगा। और CPC import China is down, वहाँ चाइना से भी इंपोर्ट जो है कम हो रहा है। इसकी वजह से एल्युमिनियम प्राइसेज दो साल के हाई प्राइस पे है और there is a good demand of CPC and CTP in India and Middle East. CPC price is rising from past many month in China. China में इसका CPC का प्राइस भी बहुत ही इंक्रीज हो रहा है। जैसा कि हमने देखा कि चार्ट में कि बॉन्ड प्राइस अभी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, एक पॉजिटिव सेंटीमेंट है। With no major capex in pipeline, Rain will start buying bond from the April 21 onward and with fresh cash it generating. हाँ, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग बताया था आपको कि कौन सी म्यूचुअल फंड इसको बाई कर रही है, तो मैं आपको बता दूं कि HDFC mutual fund बहुत सालों के बाद उन्होंने खरीदना स्टार्ट किया है और ICICI mutual fund also started increasing their stake. और dolly khanna जिनके पास की Rain Industries का बहुत ही स्टॉक हुआ करता था, उन्होंने बीच में सेल करना स्टार्ट कर दिया था और अभी वो उन्होंने फिर से बाइंग करना स्टार्ट किया है। तो अब देखते हैं इसका आगे का ट्रेंड क्या रहेगा। तो मेरे व्यू में ऐसा लगता है कि जो अभी जो न्यूज़ आया है कि रसल पे बैन हो सकता है, न्यू गवर्नमेंट बैन कर सकती है, तो ये एक निगेटिव सेंटीमेंट है। और जिस तरह से हैवी सेलिंग आई है, 130 का सपोर्ट लेवल एक ब्रेक कर चुका है। अगर अगर ये 120 का जो दूसरा सपोर्ट लेवल अगर इसे भी ब्रेक हो सकता है कर दे और ये नीचे 110 रुपीज़ के पास आ सकता है। लेकिन मुझे अभी भी आशा है कि अपना प्राइस जो है वो 120 या 120 के बाद वो रिकवर कर लेगी, क्योंकि अभी तक जो रसल पे बैन है वो अभी कंफर्म न्यूज़ नहीं है। और दूसरी बात है कि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करेगी, वो बस सेंटीमेंट के कारण ही नीचे अभी आ रहा है, इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करेगी। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ कि मेरे पास जो क्वांटिटी, आधे क्वांटिटी तो अगले छः महीने के लिए होल्ड करूँगा और बाकी आधे क्वांटिटी को थोड़ा वो जब मार्केट ऊपर नीचे हो रहा है उसमें मैं थोड़ा सा ट्रेड करूँगा। तो हो सकता है कि मैं जो अभी बता रहा हूँ, मेरा जो व्यू बता रहा हूँ, हो सकता है कि मैं गलत भी हूँ, लेकिन मेरा पर्पस था इस वीडियो बनाने का कि जो लेटेस्ट अपडेट है रेन के बारे में, जिसके बारे में कई लोग कमेंट करके पूछ भी रहे थे, तो बस वो लेटेस्ट अपडेट लेकर आया हूँ मैं इस वीडियो में बताया हूँ आपको। तो अभी जो मेरा व्यू है आप इसके ऊपर मत जाइए, या सेंटीमेंट के कारण नीचे जाएगा या मैं जो पॉजिटिव सेंटीमेंट बता रहा हूँ उसके ऊपर जाएगा, आप मेरे एनालिसिस में मत जाइए, आप अपने जो फाइनेंशियल कंसल्टेंट है आप उससे डिसीजन लेके ही आगे कोई काम करें।
ये सिर्फ मेरा एनालिसिस था, आप जो कि एजुकेशनल पर्पज़ से था। Thank you, जय हिंद।